प्रिय दर्शकों,नमस्कार। एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शनिवार के कार्यक्रम में। आज मैं आप लोगों को राशिफल निरूपण का एक छोटा सा पाठ पढ़ा देता हूं। mesh, vrishabh और mithun, जिसमें mesh राशि चर प्रकृति की राशि है, vrishabh राशि स्थिर प्रकृति की राशि है, mithun राशि द्विस्वाभाविक प्रवृत्ति की राशि है, न तो चर है न तो स्थिर है। चर प्रकृति की राशि मतलब वो चलायमान है, चंचल है, और स्थिर मतलब स्थिर है। आप देख रहे हैं, स्थिर का मतलब शांत होना, और द्विस्वाभाविक मतलब एक ऐसी राशि जो दोनों के बीच की है, न तो चंचल है न तो स्थिर है, मतलब उसके अंदर दोनों के गुण समावेशित हैं। इसे द्विस्वाभाविक राशियां कही जाती हैं। तीन, छह, नौ, बारह मतलब mithun, Kanya, dhanu और मीन। सामान्यतया बुध से और गुरु से जो प्रभावित राशियां होती हैं, ये दोनों ही ग्रह के अंतर्गत जो राशियां आती हैं वो द्विस्वाभाविक राशियां होती हैं। mesh राशि चर प्रकृति की, vrishabh राशि स्थिर प्रकृति की। इसको आप ऐसे समझिए, mesh, vrishabh, mithun, Kark, singh, Kanya, tula, vrishchik, dhanu, makar, kumbh, Meen. चर, स्थिर, द्विस्वभाव, चर, स्थिर, द्विस्वभाव, चर, स्थिर, द्विस्वभाव, चर, स्थिर, द्विस्वभाव। अब अगर चंद्रमा mesh राशि में हो या चंद्रमा अगर चर प्रकृति की राशि में होंगे तो क्या प्रभाव होगा? अब बात यह उठती है कि अगर चंद्रमा चर प्रकृति की राशि में बैठे होंगे तो प्रवृत्ति चूंकि चंचल है, तो प्रवृत्ति जब चंचल होगी तो व्यक्ति क्षणिक क्षणिक तुरंत तुरंत बदलने वाला होगा। उसके निर्णय, उसकी स्थिति, उसका पोजीशन, उसका प्रभाव, उसकी वाणी, उसकी संपत्ति, उसके संबंध और उसका निवास बदलता रहेगा। तो जीवन में अगर आपने कभी किसी को बहुत ज्यादा चंचल देखा है तो आपको उसकी कुंडली की राशि को देखनी चाहिए कि उसकी राशि कौन सी बनी है, और वस्तुतः चंद्रमा ही उसको निरूपित करते हैं, उसका निरूपण चंद्रमा ही करते हैं कि जातक की कुंडली में चंद्रमा अगर चर राशि में बैठ गए तो उसको थोड़ा दुखी भी बनाएंगे, क्योंकि वो चलायमान है।
और उसकी संपत्ति जो होगी वो भी क्षणिक रहती है और सुख भी उसको जो मिलता है वो थोड़ा क्षणिक ही मिलता है, वो कुछ वक्त के बाद फिर से बदल जाता है। तो ये चर प्रकृति की राशि में बैठे चंद्रमा का प्रभाव है। अब मैं आपको स्थिर प्रकृति की राशि में बैठे चंद्रमा का प्रभाव बता देता हूं। अब बात आएगी कि अगर चंद्रमा स्थिर राशि में बैठे हों, जैसे vrishabh राशि में बैठे हों, जो स्थिर राशियां होती हैं, singh राशि में बैठे हों, vrishchik राशि में बैठे हों, तो चंद्रमा की ये जो राशि कही जाएगी वो ये कही जाएगी चंद्रमा स्थिर राशि में बैठे हैं। अब स्थिर राशि में बैठेंगे तो व्यक्ति आरंभ से ही स्थिर संपत्ति बनाने वाला होगा और उसकी मैत्री भी स्थिर स्थित होगी, एकदम स्थिरता में। उसका स्वभाव भी गंभीर होगा, उसकी वाणी भी गंभीर होगी, उसका प्रभाव भी गंभीर होगा, उसका आसन भी गंभीर होगा, उसकी मैत्री भी गंभीर होगी। उसकी वाणी के साथ उसके हर एक प्रक्रम में आप एक गंभीरता और एक गांभीर्य देखने को मिलेगा। मतलब ये चंद्रमा जिन्हें वस्तुतः मन का कारक कहा गया है, मनस्तु हितगु कहा गया है, ये व्यक्ति के मन के ही कारण व्यक्ति के ऊपर ऐसे स्वभावों का दर्शन होता है कि वो कितना चंचल है और कितना स्थिर है। समझ में आ गई होगी बात। तो अगर आपके ऊपर से ऐसे कोई बदलाव के संकेत जल्दी जल्दी दिख रहे हैं तो उसको आपको ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए। और अगर वो स्थिर है तो बिल्कुल ठीक है, उसकी गति स्थिर है, उसका आना जाना गंभीर नहीं है, एकदम स्थिर है और गंभीर है, तो बात पते की है। अब dviswabhavik के बारे में बता देता हूं। अब बात जब dviswabhavik की होगी, मतलब तीन, छह, नौ और बारह, यानी कि अगर चंद्रमा आपकी कुंडली में mithun राशि के, Kanya राशि के, dhanu राशि के और मीन राशि के बैठेंगे तो उनका मूल प्रभाव आपको देखने को मिलेगा कि जो mithun राशि के होंगे वो थोड़े दानी होते हैं, दानी होते हैं, dhanu वाले भी दानी होते हैं, मीन वाले भी दानी होते हैं, Kanya वाले भी दानी होते हैं। तो ये जो राशि बनेगी ये दरअसल उद्यम करने वाली होगी, अपने उद्यम के सहारे। उनको किसी के द्वारा मिली गई वस्तु पे बहुत ज्यादा प्रेम नहीं होता, वो क्षमाशील होते हैं, उद्यमशील होते हैं और गणना प्रधान होते हैं। मतलब वो कैलकुलेशन करते हैं, एनालाइज करते हैं, चीजों को समझते हैं, अध्ययन करते हैं, अध्यापन करते हैं। चिरंतन सुख की प्राप्ति बहुत ज्यादा उनमें नहीं होती, पर वो उसका एक अलग प्रभाव रहेगा, lagn का प्रभाव, राशि का प्रभाव अलग। पर बात जहां स्थिरता, गंभीरता और चंचलता की होगी तो dviswabhavik राशि में जब चंद्रमा बैठेंगे तो चंद्रमा उद्योगी बनाएंगे, वो क्षमाशील होगा, मैत्री उसकी अच्छी होगी, बैलेंस अच्छा करेगा और निश्चित रूप से वो प्रामाणिक भी होता है। बहुत हद तक वो प्रमाणित भी, प्रमाणित भी अपने आप को करता रहा है।
ये चर, स्थिर और द्विस्वाभाविक राशियों के प्रभाव हैं। आपको अवश्य ही चेक करना चाहिए कि आपके ऊपर कौन सा प्रभाव घटित हो रहा है और वो क्यों घटित हो रहा है, और कुंडली को देख करके उसका सफल परिणाम अपने ऊपर घटित करके देखिए कि कैसा या, या ये कितना सही जा रहा है और कितनी बदलाव की आवश्यकता है। इसमें आप क्या कुछ कर सकते हैं और क्या कुछ नहीं कर सकते। कुछ इसी तरीके से शनिवार के कार्यक्रम का समापन करते हैं। रविवार का कार्यक्रम अवश्य देखिएगा और आपके जीवन में जो भी सवाल हो उसे मुझे जरूर लिख करके भेजिए कमेंट के माध्यम से, और मैं उसका कार्यक्रम बना करके आपको उसका उत्तर दे दूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।